इसके बाद उन्होंने ये बात हिंदी में बताते हुए लिख दिया कि राहूल गांधी गुजरात में अपने अंतिम संसकार पर श्री एहमद पटेल जी के परिवार के साथ खड़े हैं स्क्रीन शॉट में एक तस्वीर भी है जिसमें राहूल गांधी कुछ लोगों के साथ कहीं जाते हुए दिख रहे हैं सोशल मीडिया पर कुछ यूजर्स का कहना है कि अंतिम संसकार वाली बात दिगविजय सिंग ने लिखी है इस स्क्रीन शॉट को शेर करते हुए कुछ सोशल मीडिया यूजर्स दिगविजय सिंग का मजाक उड़ा रहे हैं इसके सचाई जानने के लिए हमने वाइरल तस्वीर की जाच की तो पता चला कि वाइरल पोस्ट ब्रामक है दिगविजय सिंग ने राहूल गांधी के अंतेश्टी में पहुँचने वाली बात सिर्फ अंग्रिजी में लिखी थी जिसमें कोई गलती नहीं है स्क्रीन शॉट में हिंदी में लिखी वेतु की लाइन फेस्बुक के किये गए गलत ट्रांसलेशन की वज़े से दिख रही है परताल में हमने ये भी पाया कि ट्रांसलेशन की ये गलती ऐसी ही कुछ और पोस्ट में भी दिख रही है इस गलत ट्रांसलेशन के बारे में दिगवीजे सिंग ने खुद भी फेसबुक पर जानकारी दी है दिगवीजे सिंग ने बताया है कि फेसबुक ने उनके एक पोस्ट के कैप्शन का गलत ट्रांसलेशन किया है और वो इस पोस्ट को डिलिट कर रहे हैं गलत ट्रांसलेशन वाले पोस्ट का उन्होंने एक स्क्रीन शॉट भी शेयर किया है